अधिन नदाना विर्मनी सिख्खा पदंसमादियामी सर जो नए लोग जुड़ रहे हैं उनको तो कुछ भी नहीं बालम वो तो बावस आपको ही नहीं जानते ऐसे ऐसे लोग हैं बैंजी जाती का अभ्यास यहां पर यह नहीं नहीं करना है कि हम उस जाती के हैं बिल्कुल मैं यह कहना चाहते हूं कि जाती उन्मूलन की बात होनी चाहिए और उसके लिए सब्सक्राइब करें तीन किता चार किताबों में जाती के उपर खूब लिखा है पहली किताब है क्रास्ट इंडिया इस जेनिशिजन रेकेनिजम नाइटीन सिक्स्टिन में लिखी थी दूसरी किताब है वुवेर सुज्राथ प्ढ़ने चे पैने जाती में जो आछूत लोग गुए वर पोड़ीत कैसे थे उनको बुद्दीच से फिर अचूत कैसे बनाए गया इस में क्याै क्या सी कांसिरेसी चलाई गई ब्रहामनों के Sharap तो ये एक बात वी देए को कास्ट इनडिया में थी वह आवा साब में दूसरी किताब लिखे वावा साब में ड़ा अंटुचपर हुए देंड हम यह बता है कि अस्पूष्य लोग कैसे बने तो यह जो पूश्यमित्र शुंग यह की इवेंट है दूसरा फिर गुपता मुम्मेंट आया 642 के बाद और फिर मुस्लिम लोग आये और मुस्लिम लोगों के राज राजों में बामनों ने खासकर उनके साथ समझोता करा के बहुजन समाज को गुलाम बनाने के लिए और जातियों का बहुत सारा संकर कर दिया तो यह संशित में हितियास है तीसरी चौत लोग शुद्र नहीं है शुद्र ओविसी है तो ओविसी जो लोग शुद्र है यह वर्ण में आते हैं ब्राह्मन च्छत्रिय वैश्य और शुद्र यह चार वर्णी व्योस्ता में रहने वाले लोग हैं हम तो अवर्ण है पांचवा वर्ण है हमारा जिसको अचूत का आ गया यह वर्न विवस्ता के बाहर के लोग है हम लोग, अब रही बात कि बाबा साथ बार-बार कहते हैं, हुवेर शुद्राज में कि शुद्र कौन थे, बाबा साथ पहते हैं कि शुद्र वो भी सी थे, अब वो भी सी थे, यह शुद्र पहले कौन थे, तो बाबा साथ पहते हैं क समराथ अशोग कе जुमानें से लेकर तो हर्षवरदन तक छटवी सताबदी तक हम लोग करीप-करीग हमने सो इनुएंवर्शीटिया किए थी 40 ilume Nast research ने खड़ी की थी समराथ उसके, भाद समराथ हर्षवरदन तक 100 ilume a university हमारी थी फॉरेंच से लोग यहां पर पढ़ने को आते थे, इंटर्स एक्साम से नंबर नहीं लगता तो लोग रोते थे, तो यह इतियास हमारा है, बहुत ही गवरशाली इतियास हमारा था, लेकिन साथवी शताब्दी के बाद 612 में जब मुहमत बिन कासीम आया, और मुहमत बिन कास को लाने का नियोता भी यहां के बमन लोगों ने राजपुतों ने दिया, और यह 11 शताब्दी तक इनका संगर्ष चला बहुत धमकों पीछे करने का, और 11 शताब्दी के बाद फिर देली सुल्तान आये, देली सुल्तान 11 शताब्दी से 14 शताब्दी तक रहे, बाद में कॉमिडियन शाषन में ब्रामनों ने हर मुसल्मान राजा को यही कहा, कि हम लोग यहां के मुलनिवासी नहीं है, हम लोग अच्छूत भी नहीं है, हम चुत्र भी नहीं है, हम तो उधर से है, यूरोप से आये हुए लोग है, तो हम भी आपके जैसे, जब अरंग जेब ने और उनको कहा कि हम लोग के अच्छूत नहीं है, हम लोग यहां के इंडिया के ही नहीं हमारे उपर जिजिया मतलगाओ, और जिजिया कर से उन्होंने अपने आपको छूट मिला ली, तो ये इतियास बाबा साब में पूरा लिखा हुआ है, अब सोलूशन बताया बाबा दतायां, ये कोई फिजिकल पर में नहीं होती, सॉलिड पर में नहीं होती है, मन में होती है सौट प्र जैसे, जैसा कि ये सबर इजर का अधूर newborn करता है, तो ऐसी ही जाती हमारे मन की आए तो वावा साथ पते है कि मन में मैं भूसी कैसे, तो कहते है कि जब अच्छूत हम को बनाया गया तब हमको हमारे सारे अधिकार निकाले गया कौन सा अधिकार निकाला पहला अधिकार शिक्षा का अधिकार निकाला गया आपको सिक्षा से वंचीट किया गया दूसरा अधिकार संपत्ति अरजित करने का अधिकार आपका निकाला गया तीसरा आपको इदर गुमने की आजादी आपकी निकाल ली चौता आपको पैसे का कोई भी वावार करने का कोई भी छूट नहीं दे दी गई इसका मतलब आपको रिसोर्स बनाया गया और इसके बाद यह कहा गया कि यह जो हालत आपकी बनी हुए है यह भगवान की वज़े से है इश्वर ने प्रिंसिपल को छोड़कर सिर्प कानून बनता है तो कानून ठोपा जाता है और थोपा उसी को पर जाता है जो गुलाम हो तो ऐसा ये शास्त्रों का कानून हमारे उपर थोपा है तो बाबा साब ने कहा कि जाती मिटाने का पहला इलाज है शास्त्रों की माननेताओं को आप अपने मन से निकाल डालो फिर वो कैसे निकालोगे तो शास्त्रों को जला डालो जब तक हम लोग जलाते नह आचरन से नहीं चला जाता है, इसलिए मनुसमूर्थि को जलाया, कि मनुसमूर्थि यही ऐसा कानून था, जिसमें हमारे सारे गुलामी के पूरे प्रोविजिन रखे विए, तो गुलामी को रोकने के लिए पहला काम करना होगा, शास्त्रों की मन की माननेता को हमारे मन से कितना भी अच्छा होने दो हम नहीं मानेंगे अब यह सिक्षा हमारे दिन में हर दिन गुज गई तो यह मानने के लिए फिर क्या सुलूशन दिया गया उसके ओपर यह बहुत बड़ा आउशद दिया गया 22 प्रतिक्याओं का तो यह बात में दिया गया लेकिन पहले यह कहते है कि शास्त्रों की माननेता को मानना चोड़ दो उसको जला डालो जलाओगे तो मन से भूलोंगे तो सब्टवेर दिरे-दिरे करप और यह तुम रहता है न एंटीवाइरस वाइरस है शास्त्रों को जलाना और माननेता रद्द करना दूसरा हिलाज है कि जाती बढ़ती कै से तो कहते हैं कि हमारे जातियों में विवा करते हैं और इस वज़े से कोई भी अगर इंसान या लड़का या लड़की विद्रो करता है और आंतर जाती विवा करता है तो दूसरी जाती को जन्म देता है फिर तीसरी उप जातिया जन्म होती है तो ऐसी जातियों में उप जा तो इसलिए फिर इसको तोड़ना कैसे हैं तो इंटरकास मैरेज करने के लिए आपकी मानसिक्ता थोड़ी बनी हुए तो इसके लिए फिर आपको समता का भाव रखना होगा इसलिए समता का भाव क्योंकि धर्म का पगड़ा तो जाता नहीं दिमाग से तो वो पुराना धर्म इतने 70 साल के बाद भी तुमारे दिमाग से नहीं जा रहा है तो इसके ओपर फिर अश्यद लगाया कि जो धर्म या धम्म स्वातंत्रता समता बंदुत्व न्याय प्रद्य से आपने प्रैक्टिस करना छोड़ दिया जाति को मन से भूल गए फिर शास्त्रों की माननेता जब रद्य हो गई तो इश्वर की माननेता भी अपने आप चली जाएगी क्योंकि इश्वर का आस्ति तो कहां पर है शास्त्रों में क्योंकि गनपति पुरान है यागनेवल क स्मूति है दुनिया वरे के रामा है नहें मा बारत है यह शास्त्रों को जब तुम चोड़ोगे तो इश्वर भी भाग जाएगा फिर तीसरा है आंतर जाती विवा करना पड़ेगा आंतर जाती भोजन करना पड़ेगा और सबसे बड़ी बात कि हम को एक दूसरे के साथ ब पाना पाना है विपस्यना है कसीना मेडिटेशन है मेत्ता भावना यह अगर आप डेली प्रैक्टिस करोगे और 22 प्रतित्या का आचरण करोगे तो जाती का जो सब्सक्राइब जो करब हो चुका है आपके मन से वह निकल जाएगा और आंतर जाती विवा करोगे तो अगली जाती में मेरे बच्चे का लड़क्या लड़की का शादी करूंगा ही ने तो 25 साल में जाती खत्म हो जाती प्रैक्टिकली लेकिन उससे पहले मन से जाती को मिठाओ तो मन से जाती मिठाने के लिए शास्त्रों को जला डालो मन से और फिर सविधान की प्रैक्टिस करो और बुद्ध दम्म काचरन करो 15 साल करो और वी दे पीपल में जूडते हो तो 10 साल क्या 5 साल में भी सब खतम हो जाएगा तो जाती का नाम लेने की दुरत नहीं है सर्टिपिकेट से जाती को हटा दो बाबा साब ने कभी भी नहीं कहा कि आपके जाती के सर्टिपेट में अपनी तो है तो पहले इनको आरक्षेंटेशन दे दो और इनके प्राब्लेम रख दो अगर मेरा प्राब्लेम वही है वही सी का है सब लोग एक प्रॉब्लेम के लिए जगरने के लिए इखटाएंगे और वो बुद्द्ध हमको अपनाएंगे तो जातिया खत्म हो जाती है लेकिन इसका वाइरस और एंटी वाइरस को भी हम लेते नहीं है हमको पहला डोस दूसरा डोस बुस्टर डोस बहुत सारे डोसेज लेने पड़ेंगे तब जाके जाती जाती है वें जी तन्यवाद अच्छा पता आपने सब्दों को अपने मन में ठाल लेनी है और देरे देर होगा बहुत सारी समस्यें भी हाएगी हमारे सब्सक्राइब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब मैं छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूझी आपकी है धन्यवाद तम्मं सेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी संगं सेनं गच्छामी तूं थियंपी बुद्धं सेनं गच्छामी तूं थियंपी बुद्धं सेनं गच्छामी तूं थियंपी धम्मं सेनं गच्छामी तूं थियंपी धम्मं सेनं गच्छामी पूथियों पी संदों सेन बच्छानू दोखियं पी संदम संदम बच्छानू ततियों पी बुद्दों सेन बच्छानू ततियं पी बुद्दम संदम बच्छानू ततियं पी धम्ममर सर्णु गच्छाम। ततियं पी धम्ममर सर्णु गच्छाम। ततियं पी संगर सर्णु गच्छाम। ततियं पी संगमर सर्णु गच्छाम। साथू, साथू, साथू